हेलो एवरीवन, मेरा नाम है sharwari और आज मैं आपका स्वागत करती हूँ नए वीडियो में। आप मुझे बताइए कमेंट्स में कि आपने पढ़ी हुई सबसे क्यूट बुक कौन सी है। वीडियो को पॉज कीजिए, कमेंट कीजिए, फिर से आइए। अब मैं आपको बताती हूँ मेरी पढ़ी हुई सबसे क्यूटेस्ट बुक कौन सी है। तो ये है Totto-chan, Totto-chan by Tetsuko Kuroyanagi. Sorry if I am pronouncing it wrong, लेकिन ये बुक ना मुझे बहुत पसंद आती है और ये मैं कितनी भी बार पढ़ सकती हूँ। बाय the way, अगर आप एक पेरेंट है या फिर एक एजुकेटर है या फिर एक स्टूडेंट भी है ना, तभी ये बुक आपके आंखें खोलने वाली बुक है, मैं सही में बता रही हूँ। अच्छा, तो इस बुक की स्टोरी क्या है ना कि एक totto chan नाम की एक छोटी सी लड़की जापान में रहती है। शरारती बच्चे जैसे शरारती होते हैं ना, वैसे ही वो शरारती होती है। अब वो क्या करती है, रेगुलर अपना जो क्लासरूम होता है उसमें खिड़की होती है, ठीक है, तो खिड़की से बाहर देखती रहती है। अब टीचर इतनी परेशान हो जाती है कि वो अटेंशन ही नहीं दे रही। जब टीचर बोर्ड पे कुछ पढ़ा रही है तब she is not paying attention at all. और भी बहुत सारी शरारतें वो करती है, जैसे वो स्ट्रीट म्यूजिशियंस को देखती रहती है, उसका ध्यान क्लासरूम में नहीं होता। वो म्यूजिशियंस को ऐसे वेव करती है, हाय हेलो, उनको बुलाती है स्कूल में, तो टीचर परेशान हो जाती है। टीचर को लगता है कि ये क्या बकवास है, ये लड़की ध्यान क्यों नहीं दे रही। वो लड़की फर्स्ट क्लास में, ठीक है, तो टीचर क्या करती है, मम्मी को उसके स्कूल में बुलाती है और मम्मी को बोलती है कि इसकी शरारतें ना मुझसे झेली नहीं जा रही, ये लड़की ये सही नहीं है, ये पढ़ाई में सही नहीं है, ये क्लासरूम में ना टाइम पास करती रहती है, ये अच्छी स्टूडेंट नहीं है, आप इसको ले जाओ। टीचर स्ट्रेट अवे उस लड़की को क्लासरूम से रफा दफा कर देती है और स्कूल से बाहर निकाल देती है। अब उसकी मम्मी सोचती है कि मेरी बच्ची ने ऐसा किया क्या ताकि उसको स्कूल से ही निकाला जाए। वो एक छोटी सी शरारती बच्ची है, नॉर्मल बच्चों जैसी, लेकिन शायद जापान जैसे देश में उस टाइम पे वर्ल्ड वॉर 2 से पहले का टाइम था, तब शायद इतना फ्रीडम नहीं हो सकता है। सो अब इसकी मम्मी क्या करती है, मम्मी उसको बताती नहीं है, ठीक है, कि आप स्कूल से निकाले गए हो, ये चीज़ मम्मी उसको बताती ही नहीं है। I think that was the best thing. Mummy ने अगर उसको बताया होता 6-7 साल की बच्ची को, तो सोचो उस बच्ची के दिमाग पे क्या असर होता और वो बच्ची क्या चीज़ लेके बैठ जाती, मतलब उसका कॉन्फिडेंस कहाँ कहाँ से कहाँ चला जाता। उसको लगता कि I am good for nothing, और यही चीज़ उसके मन में हमेशा खाती रहती। और ये जो बचपन के स्कार्स होते हैं ना, ये बड़े होके भी अपने मन में कहीं ना कहीं रहते हैं, है ना। So mummy doesn't tell her. और उसके बाद मम्मी कहती है कि बेटा हम ना अच्छे स्कूल में जाएंगे, ये स्कूल इतना कुछ अच्छा नहीं था बट हम अच्छे स्कूल में जाएंगे।
अब मम्मी क्या करती है, मम्मी कहती है कि वहाँ 2 स्टेशन छोड़ के ना एक अच्छी स्कूल है, मैंने सुना है, क्या तुम उसमें एक्सप्लोर करना चाहोगी, तुम्हें कैसी लगती है वो देखो। totto chan को लगता है कि यार सही है, मैं देख लेती हूँ कैसी है। लेकिन वो बोलती है मम्मी उसमें तो स्ट्रीट में म्यूजिशियंस नहीं दिखेंगे, मैं वेव किसको करूँगी, मैं म्यूज़िक कैसे सुनूंगी। मम्मी कहती है बेटा जाके वो स्कूल देख तो आ। फिर वो जाती है, देखती है, और उसकी ना मुलाकात होती है स्कूल के प्रिंसिपल से, हेड मास्टर से। और हेड मास्टर होते हैं बड़े फ्रेंडली। तो totto chan को क्या बोलते हैं, अगर तुम्हें स्कूल में एडमिशन चाहिए ना तो तुम्हें मुझसे गप्पे मारने होंगे, तुम्हें मुझसे बात करनी होगी। Totto chan was very excited, उसको लगता है कि ये तो सही है। तो वो क्या करती है, बातें करती रहती है। वो प्रिंसिपल के सामने जाके बैठ जाती है। प्रिंसिपल बोलते हैं कि मैं यहाँ पे हूँ, तुम बताओ मुझे। और नॉन स्टॉप 4 घंटे वो छोटी सी बच्ची प्रिंसिपल के साथ गप्पे मारती है और इतना बात करती है, इतना बात करती है, इतना बात करती है। 4 घंटे बाद she was left with nothing. तो उसको लगता है कि यार अब तो मेरे पास कुछ नहीं है। तो हेडमास्टर बोलते हैं कि ख़त्म हो गई बातें तुम्हारी, इतना ही हो गया, इसके अलावा तुम्हारे पास बातें नहीं है करने को। तो बच्ची कहती है कि नहीं, अब मेरी बातें ख़त्म हो गई। तो उस स्कूल में जनरली लोगों को एडमिशन जल्दी से नहीं मिलता क्योंकि स्कूल की स्ट्रेंथ बहुत कम होती है, लाइक 40-50 बच्चों की वो पूरे स्कूल की स्ट्रेंथ होती है, ठीक है। लेकिन हेडमास्टर को बच्चों से बहुत लगाव होता है और उसी लगाव के साथ totto chan को भी उस स्कूल में एक्सेप्ट किया जाता है। हेडमास्टर कहते हैं कि आप कल से स्कूल में आ सकती हो, उसको बड़ा अच्छा लगता है। फिर वो मम्मी के पास जाती है, बोलती है कि मैंने इतनी सारी बातें की, अब मैं कल से उस वाले स्कूल में जाऊंगी, कोई बात नहीं म्यूजिशियंस नहीं देखने मिलेंगे लेकिन मैं बात करूँगी, ठीक है, मैं जाके एक्सप्लोर करूँगी। अब totto chan को ना होता है कि स्कूल यूनिफॉर्म पहन के जाओ, लेकिन इस स्कूल में कोई यूनिफॉर्म नहीं होता। वो घर के कपड़े पहन के जाती है, बाहर के कपड़े पहन के जाती है, उसको बड़ा अच्छा लगता है। वो जाती है इस क्लासरूम में और जब वो देखती है कि भाई क्लासरूम में ना बेंचेस नहीं है, उसको अजीब सा लगता है कि ऐसे कैसे क्लासरूम में बेंचेस नहीं है, सिटिंग अरेंजमेंट कुछ नहीं है, बच्चे कहीं भी बैठ रहे हैं। एक बच्चा आता है अपनी बैग ऐसे हवा में लटका देता है, एक बच्चा होता है जिसका मतलब वो फिजिकली अनफिट होता है, एक बच्चा ऐसा भी होता है कि जो थोड़ा सा शार्प होता है, एक बच्चा थोड़ा स्लो होता है। सो बेसिकली ये डाइवर्सिटी जो होती है ना बच्चों की, जो अपनी न्यूरो डाइवर्सिटी कह सकते हैं या फिर फिजिकली जो बच्चे चैलेंज्ड होते हैं, उन बच्चों को भी उस स्कूल में एडमिशन मिलता था और totto chan को भी उस स्कूल में एडमिशन मिला, मतलब नॉर्मल बच्चों को भी उस स्कूल में एडमिशन मिलता था। तो जब पहले दिन वो जाती है तो उसको तो बड़ा अच्छा लगता है कि यार ये तो अलग अलग लोगों के साथ मैं मिल रही हूँ, बहुत सही लगता है। तो टीचर आती है एक दिन क्लासरूम में और बच्चों को पूछती है कि आज तुम्हें क्या पढ़ना है। totto chan बहुत ही कंफ्यूज हो जाती है, ये कैसा सवाल है, टीचर तो आके पढ़ाती है जनरली, लेकिन इस स्कूल में ऐसा नहीं था। इस स्कूल में क्या था कि बच्चे खुद से होके पढ़ते थे, बच्चे खुद टीचर को बताते थे कि आज मैं ये करने वाला हूँ। सो टीचर का जॉब ये था कि उनको फैसिलिटेट करना। सो आप ही देखो, कि education सिस्टम में आज भी हम उस लेवल तक नहीं पहुंचे जिस लेवल तक ये ऑल्टरनेटिव स्कूल्स तब से काम कर रहे हैं, है ना। सो बेसिकली ऑल्टरनेटिव education का ही मतलब ये है कि चाइल्ड अपने लर्निंग की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, वो खुद अपने हाथों में ले। जैसे कि आप भी ले रहे हो ना, आप यहाँ से कुछ कुछ स्किल सीखते हो, आप यहाँ से बुक्स के बारे में बातें सीखते हो, आप स्किलिंग के बारे में सीखते हो, तो आप भी एजेंसी आपकी खुद के हाथ में है, राइट। आप खुद सेल्फ लर्न कर रहे हो। तो यहाँ पे भी बच्चे सेल्फ लर्न करते हैं, लेकिन ये ज़माना कुछ और था, ठीक है। सो ऐसे कर करके बच्चों को यहाँ पे फील्ड ट्रिप पे लेके जाते हैं, बच्चों को प्रॉब्लम सॉल्विंग सिखाते हैं, मतलब डेली इंस्टेंसेस में बच्चों को खाना, अब जैसे नहीं होता कि स्कूल में मेन्यू सेट होता है कि आप ये खाओ वो खाओ, टिफ़िन में क्या लाना है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था। यहाँ पे सिर्फ ये था कि something from the land, something from the ocean, मतलब जापान में रहते थे तो सी फूड, ठीक है, समथिंग फ्रॉम the हिल मतलब लैंड में जो भी सब्जियाँ वगैरह आती है वो, सो वैसा टाइप का फूड वहाँ पे मिलता था। बच्चों को अपने हिसाब से खेलने का मौका मिलता था, बच्चे चीज़ें एक्सप्लोर खुद से करते थे। फिर वो हेडमास्टर थे, वो बहुत ही केयरिंग नेचर के थे, सारी टीचर्स बहुत केयरिंग नेचर की थी, बच्चों के लिए कुछ भी करने को रेडी थे वो। अंडर the sky वो रात में स्टार गेजिंग वगैरह वो सब करते हैं, वैसी सारी चीज़ें होती थी। स्कूल में खुद का कैंप लगाते थे बच्चे। So this is like a wonderful book जो बताती है कि alternative school of thought क्या होती है, ऑल्टरनेटिव स्कूल ऑफ education क्या होता है, अ टीचर कैसा होना चाहिए, बच्चे खुद से कैसे पढ़ सकते हैं, और स्पेशली पता है पेरेंट कैसा होना चाहिए। पेरेंट ने अगर बच्चों को उतनी ऑटोनॉमी दी, अगर पेरेंट ने सिर्फ एग्ज़ाम और मार्क्स का प्रेशर नहीं डाला बच्चों पे, तो बच्चे कुछ भी कर सकते हैं और फिर बच्चों में फ्रीडम आ जाता है। लाइक हमारे टाइम में ऐसा नहीं था कि हम कुछ भी एक्सप्लोर कर सकते थे। हमारे टाइम में तो वो पेपर और पेन का सिस्टम था कि आपको जाके एग्ज़ाम हॉल में 3 घंटे की एग्ज़ाम देनी ही है, you have no choice about it. तो वही सारी चीज़ें हैं जो कि डिसरप्ट करना बनता भी है। ये जो ऑथर है ना, इन्होंने जब ये बुक लिखी तो उनके ये खुद के एक्सपीरियंसेस रहे हैं। तो वर्ल्ड वॉर 2 के टाइम पे इस स्कूल पे भी बम पड़ा था, ये स्कूल भी डिस्ट्रॉय हो चुका था। बट इनके जो हेडमास्टर थे उन्होंने कोशिश की कि ये स्कूल फिर से बनाओ, लेकिन उनकी बाद में डेथ हो गई, तो ये स्कूल हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गया। तो मेमोरीज़ पे उनकी जितनी भी मेमोरीज़ थी स्कूल की, उतनी ही इन ऑथर ने इस किताब में लिखी है। मैं नहीं कहूँगी कि ये एकदम कंप्लीट है, ये काफ़ी हद तक रिस्ट्रिक्टिंग है, क्योंकि हमें पता नहीं है आसपास की चीज़ें क्या है, कैसी है, और हर एक टीचर कैसे सोचता है। ज़्यादा एम्फोसिस इसमें हेडमास्टर पे है। totto-chan खुद क्या सोच रही है उतना उसमें नहीं दे रखा है, because she was very young at that time, और उतना वो नहीं खुद की थिंकिंग उतनी प्रेवेलेंट नहीं होगी, तब पेरेंट क्या सोचते हैं उतना उसको समझ में नहीं आया होगा। सो वो सब उसमें मिसिंग पार्ट्स है। बट I think ये बुक एक मास्टरपीस है, अभी तक सर्कुलेशन में इतनी पुरानी बुक। और जब ये बुक इन्होंने लिखी ना, तब ये education मटेरियल बन गई, मतलब टीचर ट्रेनिंग कॉलेजेस में जापान में ये बुक एक्सटेंसिवली यूज़ होने लग गई। सो वही इसी बुक की खासियत है। और टीचिंग एज अ प्रोफेशन को ना ये बुक पूरी तरह से रीडिफाइन कर देती है। मतलब रोल ऑफ टीचर क्या होता है वो कम्प्लीटली चेंज हो जाता है आपके माइंड में जब आप ये बुक पढ़ते हो। सो ये मेरी one of the favourite books है। सो इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाके वहाँ से ये बुक बाय कर सकते हो। ये एक स्टोरी बुक है, ज़रूरी नहीं है कि आपको पेरेंट होना है, आपको स्टूडेंट होना है, आपको कोई टीचर होना है या education में काम करना है, ठीक है, कोई भी ये बुक पढ़ सकता है। ये एक मेमोयर टाइप की स्टोरी बुक है, आप उसको पढ़ो, आपको बड़ी पसंद आएगी, क्योंकि इसकी इंग्लिश भी बहुत सिंपल है और बहुत ब्यूटी है इसमें। ऐसे इनोसेंस नहीं होता जो चाइल्ड लाइक इनोसेंस बोलते हैं, सो वो इनोसेंस इस बुक में है, आपको पसंद आएगी, प्लीज़ पढ़ना। कैसा लगा ये वीडियो आप मुझे कमेंट में बताइए। अगर आप चाहते हो ना कि ऐसे ही बुक्स के बारे में रैंडम डिस्कशंस हम इस चैनल पे करें तो मुझे कमेंट करके बताइए। जनरली मैं बोलती हूँ सेल्फ हेल्प और नॉन फिक्शन बुक के बारे में, लेकिन ये भी नॉन फिक्शन ही थी वैसे, but this was not self help, this was kind of a memoir और ब्यूटीफुल बुक, एक इनोसेंट और क्यूट सी बुक थी। सो अगर ऐसे डिफरेंट टाइप के डिफरेंट वाइब्स जिन बुक्स की है उन बुक्स के बारे में हमें गप्पे अगर मारने हैं, इस तरह से बातें करनी है, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं चाहूँगी कि ऐसी Book Club की सीरीज़ हम बनाएं, तो वो बताइए मुझे। जनरली क्या होता है ना कि जब हम नॉन फिक्शन पढ़ते हैं, जब हम सेल्फ हेल्प बुक्स पढ़ते हैं ना, तब दिमाग ना एक डायरेक्शन में काम करता है। तो कई बार हमारी थिंकिंग को ब्रेक करने के लिए, हमें वो एक ब्रीदर देने के लिए ये बुक, ऐसी टाइप की जो बुक्स होती है ना, वो बहुत ज़रूरी होती है। और I think हम वो ब्रेक खुद डिज़र्व करते हैं, क्योंकि मैं धड़ाधड़ धड़ाधड़ नॉन फिक्शन बुक्स पढ़ रही थी, लेकिन फिर मेरा दिमाग ना एकदम फटने को हो गया और मुझे लगा कि नहीं, अब तो ज़रूरी है कि हम कुछ अलग पढ़ें, फिक्शन पढ़ें या फिर मेमोयर पढ़ें, ऑटोबायोग्राफी पढ़ें, ताकि एक ह्यूमनली टच होता है या फिर इमेजिनेशन अपनी खुलने की चीज़ होती है, वो हमारे साथ हो। सो ऐसी बुक्स उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। सो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए अगर और ऐसे एपिसोड्स आपको चाहिए तो हम ज़रूर करेंगे वो। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.